कप्तान रोहिच शर्मा के पिछले साल की विश्वकब फाइनल की हार की इंतिकाम की जो आग थी उसमें मिचल स्टार्क जुलस गए कप्तान रोहिच शर्मा ने मिचल स्टार्क के एक ही ओवर में चार छक्के और एक चौका जड़कर और एक वाइड के साथ कुल 29 रन बटोरे विराट कोहली के जल्द आउट होने के बाद रोहिच शर्मा के अंदर जैसे उबाल आ गया और मिचल स्टार्क की ऐसी धुनाई की कि वो आकरमन से हटा दिये गए स्टार्क की जगा कमिन्स को लाया गया और रोहिच शर्मा ने उनका भी स्वागत जबरदस छक्के के साथ किया भारतिये कप्तान का रोधर रूप देखकर बारिश देवता भी मैदान पर रोहिच के इंतकाम की आग को बुझाने के लिए उतर गये हैं और बारिश की बुंदे मैदान पर गिरकर रोहिच के बदले की आग को बुझाने का प्रयास कर रहा है अगर बारिश नहीं आती तो आज रोहिच शर्मा पावर प्ले में ही आर पार कर देने के मोड में दिख रहे थे रोहिच ने अभी तक कुल 14 गेंदों पर 41 रन बनाकर नाबाद खेल रहे हैं जिसमें 2 चौके और 5 छक्के शामिल है फिलहाल बारिश बंद हो चुकी है और अगर दोबारा से वापिस नहीं आई तो खेल को जल्द शुरू कर दिया जाएगा रोहिच शर्मा के इस ताबर दोड बैटिंग को ले करके आपकी क्या कुछ राय है आप हमें कमेंट के माध्यम से लिख के बताएं